अकबर ऐसे राज्य को कैसे छोड़ सकता था जो उसके विरोधियों की शरण स्थल बन रहा था। चित्तौड़ आक्रमण के पूर्व जब बादशाह अकबर धौलपुर में ठहरा हुआ था, उसने महाराणा उदय सिंह के दूसरे पुत्र शक्ति सिंह को बुलाकर प्रश्न किया कि तुम चित्तौड़ के जानकार हो, वह तुम्हारे कई परिचित है, वह की कमजोरियां तुम्हें पता है, ऐसी हालत में तुम मेरी क्या सहायता कर सकते हो? अकबर के इन प्रश्नों ने शक्ति सिंह के लिए धनुष्य से निकले हुए बाणों की चुभन का कार्य किया। वह भीतर ही भीतर कुलबुला उठा, पर असहाय था। वह अपने पिता से नाराज अवश्य था, किंतु उनका दुश्मन नहीं था। वह भी अपनी मातृभूमि से प्रेम करता था। वह सोचने लगा कि जहां वह खेला कूदा बड़ा हुआ, जिन कुओं के पानी और खेतों में अन्न का उन, उसने उपभोग किया, उसके विरुद्ध अकबर की सहायता नमक हरामी ही होगी। वह इतना भी गद्दार नहीं होना चाहता था कि आने वाली पीढ़ी उसे देशद्रोही वंशघातक के रूप में जाने। उसने अकबर से निवेदन किया कि आप मुझे इस हेतु कुछ सोचने का समय दीजिए। अकबर की स्वीकृति के उपरांत बगैर समय गवाए शक्ति सिंह ने रात के अंधेरे में अकबर का डेरा छोड़ मेवाड़ की ओर कूच किया। अकबर बादशाह को जब यह मालूम हुआ कि शक्ति सिंह मेवाड़ चला गया है, उसने अपना अभियान मालवा पर स्थगित कर चित्तौड़ की ओर कर दिया। इधर शक्ति सिंह ने अकबर की योजना की सूचना महाराणा उदय सिंह को भिजवा दी थी। बादशाह अकबर धौलपुर से शिवपुर और कोटा के दुर्ग पर अधिकार करता हुआ गागरोन आ गया था। यहाँ उसने मालवा पर चढ़ाई की व्यवस्था कर मांडलगढ़ पर आक्रमण किया। यहाँ के किलेदार बल्लू सोलंकी ने विरोध तो किया, पर मुगल नायक आसफ खां और वजीर खां के सामने उसे हार स्वीकार करनी पड़ी।